नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे YouTube चैनल tiwari jyoti में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज हम जानेंगे सपने में गीता देखने का क्या मतलब होता है। स्वप्न ज्योतिष शास्त्र के अनुसार अगर कोई व्यक्ति सपने में गीता पढ़ता है या फिर गीता देखता है तो इसका क्या मतलब होता है। तो स्वप्न ज्योतिष शास्त्र में सपने में गीता पढ़ते हुए देखना या फिर गीता को देखने का मतलब जानने से पहले मैं आपसे एक छोटा सा निवेदन करती हूँ कि अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे लाल कलर के बटन को क्लिक करके आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। स्वप्न ज्योतिष शास्त्र के अनुसार अगर कोई व्यक्ति सपने में गीता पढ़ते हुए देखता है या फिर गीता को देखता है तो यह सपना बहुत ही शुभ सपना है। यह सपना इस बात का संकेत करता है कि आने वाले समय में आपके सारे कष्ट दूर होंगे और परिवार में खुशियां आएंगी। अगर यही सपना कोई स्त्री देखती है तो उनके लिए भी यह सपना बहुत ही शुभ सपना है। उनके भी आने वाले समय में उनके परिवार में खुशियां आएंगी और उनके सारे कष्ट दूर होंगे। तो दोस्तों, अगर आपको हमारी जानकारी पसंद आई हो तो लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण।